सब्सक्राइब करें अपने YouTube channel learn about medicine को और बेल आइकन दबाएं लेटेस्ट नोटिफिकेशन पाने के लिए।
वेलकम फ्रेंड्स, सुस्वागतम दोस्तों। आज के इस वीडियो में हम एक ऐसी antibiotic tablet के बारे में जानेंगे जो दो antibiotic दवाओं का कॉम्पोजिशन है और इस टेबलेट के यूजेस को लेकर बहुत ही ज़्यादा कंफ्यूजन बना हुआ है। वह टेबलेट है ofloxacin तथा ornidazole कॉम्बिनेशन की टेबलेट। हम जानेंगे इस टेबलेट में दोनों दवाइयाँ क्या है, किस तरह से कार्य करती है, किस नाम से यह टेबलेट मेडिकल स्टोर पर मिल जाती है, किन किन बीमारियों में इस टेबलेट को डॉक्टर द्वारा दिया जाता है, कितनी मात्रा में तथा कितने दिनों तक इसे दिया जाता है तथा इसको लेने पर क्या कोई साइड इफेक्ट हो सकते हैं। हेलो फ्रेंड्स, नमस्ते दोस्तों। यह टेबलेट दो antibiotic दवाओं का कॉम्पोजिशन है जो bacteria द्वारा होने वाले इन्फेक्शन को ठीक करने के लिए प्रयोग में लाई जाती है। इस टेबलेट में जो ofloxacin है यह bacteria के DNA gyrase को इनहिबिट करता है और यह DNA gyrase bacteria के ग्रोथ के लिए जिम्मेदार है तथा DNA की रिपेयरिंग के लिए बहुत ज़्यादा आवश्यक है। इस टेबलेट में ornidazole bacteria में protein synthesis को रोक देता है, जिससे कि bacteria सेल खत्म होने लगती है और bacteria खत्म हो जाता है। इसके अलावा ये पैरासाइटिक इन्फेक्शन को भी ठीक करने में सक्षम है। इस तरह से इस टेबलेट में ये दोनों ही दवाइयाँ मिलकर bacterial infection को ठीक करने का कार्य करती है। अगर इस टेबलेट में इन दोनों ही दवाओं की स्ट्रेंथ की बात करें तो इसमें ofloxacin 200 मिलीग्राम की स्ट्रेंथ में तथा ornidazole 500 मिलीग्राम की स्ट्रेंथ में बनाया जाता है। क्या नाम से यह दवा मेडिकल स्टोर पर मिल जाती है? तो इसके कुछ पॉपुलर ब्रांड नेम है, जैसे कि Zenflox OZ tablet, O two tablet, Oflox OZ tablet, Ornof tablet तथा रोनफ्लॉक्स ओजेड टेबलेट। इन नाम से तथा इनके अलावा किसी अन्य नाम से भी अगर यह टेबलेट आपको मिले तो उसे आप खरीद सकते हैं। बस एक बात का ही आपको ध्यान रखना है, इस दवा का कॉम्पोजिशन समान ही हो। किन किन बीमारियों में इस टेबलेट को दिया जाता है अगर यह बात करें तो जैसा कि यह टेबलेट दो antibiotic दवाओं का कॉम्पोजिशन है तो bacteria द्वारा होने वाले सभी प्रकार के इन्फेक्शन को ठीक करने के लिए इसे दिया जाता है, जिन्हें हम डिटेल में जान लेते हैं। पहला इंटेस्टाइनल इन्फेक्शन, जिसमें यदि किसी व्यक्ति को diarrhoea, डिसेंट्री या लूज मोशन हो रहे हैं तो उस समय इन्हें ठीक करने के लिए यह टेबलेट दी जाती है। इंटेस्टाइनल इन्फेक्शन में एक और बीमारी है जिसके लिए इसका प्रयोग ज़्यादातर लिया जाता है, वह बीमारी है टाइफॉइड फीवर। जी हाँ दोस्तों, जो टाइफॉइड फीवर है यह एक प्रकार का इंटेस्टाइन में होने वाला इन्फेक्शन है और इसी कारण से इसको हिंदी में आंतरिक ज्वर कहा जाता है।
इस समय मरीज को बहुत तेज़ बुखार आता है जो लंबे समय तक रह सकता है, साथ ही भूख नहीं लगती, उल्टी जैसा लगता है, मुंह में खारापन लग सकता है, यह समस्याएं होती है। तो इस टाइफाइड फीवर को ठीक करने के लिए भी यह दवा डॉक्टर द्वारा दी जाती है। पाइल्स तथा फिशर, इन दोनों ही बीमारियों में इन्फेक्शन की वजह से सूजन आना, खून आना, तेज़ दर्द होना, यह समस्याएं होती है। तो इन पाइल तथा फिशर को ठीक करने के लिए भी यह दवा दी जाती है। किसी मरीज को यूटीआई urinary tract का इन्फेक्शन हो गया हो, जिस कारण से व्यक्ति को बार बार पेशाब आ रही हो, पेशाब करते समय जलन या दर्द हो रही हो, तो उस समय यूटीआई इन्फेक्शन को ठीक करने के लिए यह टेबलेट दी जाती है। महिलाओं में जननांगों से जुड़े हुए इन्फेक्शन को ठीक करने के लिए भी इसे दिया जाता है, जिस कारण से महिला जननांग में डिस्चार्ज होना, खुजली होना, सूजन आना, पेशाब करते समय दर्द होना, लोअर एब्डोमिनल पेन होना, यह सभी समस्याएं होती है। इसके अलावा एसटीडी बीमारियां, जिन्हें हम सेक्सुअली ट्रांसमिटेड डिजीज़ कहते हैं, जैसे गोनोरिया, क्लामाइडिया, इन बीमारियों के इलाज में भी यह दवा दी जाती है। ईएनटी के डॉक्टर द्वारा इसका प्रयोग मुख्य रूप से कान के bacterial infection को ठीक करने के लिए लिया जाता है। जब कान में इन्फेक्शन हो जाता है तो उस कारण से पस आना, कान में सूजन आ जाना, तेज़ दर्द होना, कम सुनाई देना, यह स्थितियां होती है, तो इन्हें भी यह दवा देकर ठीक किया जाता है। स्किन पर होने वाले कुछ इन्फेक्शन है, उसमें भी इस दवा का प्रयोग लिया जाता है, जिसमें स्किन पर सूजन आ जाती है, स्किन से पानी निकलने लग जाता है, जिसे हम सेल्यूलाइटिस कहते हैं, तो इस समय में भी यह टेबलेट फ़ायदेमंद रहती है। इसके अलावा सर्जरी के दौरान तथा सर्जरी के बाद होने वाले इन्फेक्शन को ठीक करने के लिए इस दवा को दिया जाता है। कोई व्यक्ति है जिसको फोड़ा हो गया हो, उसमें पस पड़ गई हो, तो उस फोड़े की पस को सुखाने के लिए भी यह टेबलेट डॉक्टर द्वारा दी जाती है। अगर कोई व्यक्ति है जिसके दांत में या मसूड़ों में इन्फेक्शन हो गया हो, जिस कारण से मसूड़ों में सूजन आ गई हो, तेज़ दर्द हो रहा हो, हल्का खून भी निकल रहा हो, तो उस समय दांत तथा मसूड़ों का जो इन्फेक्शन है उसको ठीक करने के लिए डेंटिस्ट डॉक्टर की यह पसंदीदा दवाओं में से एक दवा है। साथ ही जब किसी मरीज का दांत निकालना हो तब दांत निकालने के पहले भी यह टेबलेट दी जाती है, जैसे कि दांत में किसी प्रकार का इन्फेक्शन नहीं रहे और इसे आसानी से निकाला जा सके। इस तरह से हमने यहाँ पर ज़्यादा से ज़्यादा यूजेस को कवर किया है और जान लिया है। हो सकता है इसके अलावा किसी अन्य प्रकार के bacterial infection में डॉक्टर अपने अनुभव के आधार पर इस टेबलेट का प्रयोग करें। अब जान लेते हैं इस टेबलेट को लेने पर मरीज में क्या-क्या साइड इफेक्ट हो सकते हैं। तो कुछ कॉमन साइड इफेक्ट है, जैसे कि स्किन एलर्जी कंडीशन होना, मुंह के स्वाद में बदलाव आना, कब्ज होना, नींद नहीं आना, पेट दर्द होना, सिर दर्द होना, घबराहट होना आदि। यदि ये या इसके अलावा कोई दूसरे अनडिजायरेबल इफेक्ट मिले तो तुरंत ही टेबलेट लेना बंद करें और अपने डॉक्टर से मिलें।
अब जान लेते हैं इस टेबलेट को लेने का सही तरीका क्या है और कितनी मात्रा में यह टेबलेट डॉक्टर द्वारा दी जाती है। तो एडल्ट में यह टेबलेट दिन में दो बार सुबह तथा शाम खाने के बाद लेने की सलाह दी जाती है। इसे कम से कम पाँच दिन के लिए लेने के लिए दिया जाता है और यदि किसी मरीज में ज़्यादा समस्या है तो सात दिन या दस दिन के लिए भी इसे दिया जाता है। इस टेबलेट को हमेशा खाने के बाद ही लेना है। अगर इसे खाने के पहले ले लेते हैं तो गैस्ट्रिक इरिटेशन हो सकता है। बच्चों के लिए अलग से इस कॉम्बिनेशन का सस्पेंशन अवेलेबल है जो बच्चों के डॉक्टर द्वारा एडवाइस किया जाता है। और यदि कोई बच्चा है जिसकी उम्र 12 साल या 12 साल से ज़्यादा है, उसका वजन भी 50 किलोग्राम के आसपास है, तो उसे एडल्ट की डोज ही दी जाएगी। यह टेबलेट लेते समय एक बात विशेष तौर से ध्यान रखें कि यदि इस टेबलेट को आप ले रहे हैं तो उस समय आपको शराब का सेवन नहीं करना है। यदि आप गलती से भी शराब पी लेते हैं तो आपको उल्टी होना, तेज़ सिर दर्द होना, चक्कर आना, इस तरह की समस्याएं हो सकती है। तो इसका ध्यान रखते हुए इस टेबलेट का सेवन करें। और इसी के साथ हमने पूरी डिटेल इस टेबलेट के बारे में जान ली है जो एक antibiotic tablet है। उम्मीद करता हूँ आपको पूरी जानकारी मिलने के साथ वीडियो पसंद आया होगा। यदि वीडियो आपको पसंद आए तो वीडियो को जोर से लाइक करें और ज़्यादा से ज़्यादा इसको शेयर करें जो किसी और के भी काम आ सके। और अभी तक आपने अपने YouTube channel learn about medicine को सब्सक्राइब नहीं किया तो इस बटन को दबाकर सब्सक्राइब करें और पास में दिए गए बेल आइकन को भी दबाएं, जिससे कि आने वाले वीडियो के सभी नोटिफिकेशन आपको मिल सके और मेरे सभी वीडियो आप मुफ्त में देख सकें। आप थे अपने दोस्त मोहित दाधीच के साथ, देख रहे थे अपना YouTube channel learn about medicine. Thank you friends, take care and be careful about medicine uses.